नालासोपारा की एक महिला की याचिका पर सुनवाई करते हुए मुंबई हाईकोर्ट ने बीएमसी को निर्देश दिया कि टेस्ट ट्यूब के जरिए जन्मी बच्ची के जन्म प्रमाण पत्र में से बायोलॉजिकल पिता का नाम हटा दिया जाए। हाईकोर्ट का कहना था कि ऐसे मामलों में बच्चे के जन्म प्रमाण पत्र में बायोलॉजिकल पिता का नाम होना जरूरी नहीं है। प्रमाण पत्र में पिता के नाम की जगह खाली रखी जाए। ये आदेश न्यायमूर्ति एएस ओक और न्यायमूर्ति आरआई छागला ने दिया। इसी के साथ दोनों न्यायाधीशों ने बीएमसी से पूर्व में जारी जन्म प्रमाण पत्र को वापस लेने का निर्देश दिया, जिसमें बच्चे के बायोलॉजिकल पिता का नाम लिखा हुआ है। नालासोपारा की एक महिला ने डोनर से प्राप्त स्पर्म की मदद से अगस्त 2016 में टेस्ट ट्यूब प्रक्रिया के जरिए एक बच्ची को जन्म दिया था। याचिकाकर्ता ने हाईकोर्ट से अनुरोध किया कि वो स्पर्म डोनर का नाम उजागर नहीं करना चाहती, इसलिए बीएमसी के संबंध वार्ड कार्यालय को बच्चे का ऐसा जन्म प्रमाण पत्र जारी करने का आदेश दिया जाए जिसमें पिता का नाम न लिखा हो। सुप्रीम कोर्ट ने वर्ष 2015 में व्यवस्था की थी कि अगर कोई महिला शपथ पत्र देकर पिता का नाम उजागर न करने का अनुरोध करती है तो पिता का नाम लिखे बिना ही जन्म प्रमाण पत्र जारी किया जाए। महिला ने अपने प्रार्थना पत्र के साथ सर्वोच्च न्यायालय के इसी निर्देश का हवाला देते हुए बायोलॉजिकल पिता के नाम के साथ जारी प्रमाण पत्र निरस्त कर नया जारी करने का अनुरोध किया था। बीएमसी ने पिछले हफ्ते हाईकोर्ट के सामने बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र और ओरिजिनल रिकॉर्ड पेश किया। इसमें याचिकाकर्ता ने बच्चे के जन्म के समय अपना पूरा नाम हॉस्पिटल फॉर्म में लिखा था और दावा किया था कि उसका पति एक व्यवसायी है। इसी के आधार पर जन्म प्रमाण पत्र में पिता का नाम लिखा गया है। हालांकि महिला ने इस फॉर्म को फेक बताते हुए बीएमसी पर सवाल उठाए तो बीएमसी ने महिला के हस्ताक्षर वाले फॉर्म कोर्ट के समक्ष पेश करते हुए कहा कि उसके पास ऐसा कोई अधिकार नहीं कि वो जन्म या मृत्यु पत्र के एक बार दर्ज किए गए रिकॉर्ड को निकाल सके। लेकिन बेंच ने महिला का पक्ष लेते हुए सुप्रीम कोर्ट के फैसले को देखते हुए बीएमसी को इस जन्म प्रमाण पत्र से पिता का नाम हटा देने का निर्देश दिया। मनसे प्रमुख राज ठाकरे प्रधानमंत्री मोदी पर हमला करने का कोई मौका नहीं छोड़ते, फिर चाहे वो जनसभाओं के जरिए हो या कार्टून के। पेट्रोल और डीजल के दामों में बेतहाशा हो रही बढ़ोतरी को लेकर राज ने मोदी और शाह पर इस बार कार्टून के जरिए हमला बोला है। कार्टून में पेट्रोल भरने वाली पाइप को बंदूक की तरह दिखाया गया है, जिसमें मोदी पेट्रोल भराने आए पति पत्नी को डरा धमका रहे हैं और बगल में खड़े शाह उनसे हैंड्स अप, पैसे निकाल बोल रहे हैं। इस पर चालक पूछ रहा है, क्या यही अच्छे दिन हैं? राज ठाकरे ने कहा कि ये सरासर लूट है। विश्व में कच्चे तेल के दाम कम हो रहे हैं, जबकि भारत में पेट्रोल डीजल के दाम आसमान छू रहे हैं। क्या यही मोदी सरकार के अच्छे दिन हैं? उन्होंने ये सवाल भी उठाया कि क्या जनता ने बीजेपी को इसी के लिए वोट दिया था।
अनिल अंबानी की अगुवाई वाली रिलायंस ग्रुप ने मुंबई कांग्रेस अध्यक्ष sanjay nirupam को 1000 करोड़ की मानहानि का नोटिस भेजा है। कंपनी मुंबई हाई कोर्ट में अवमानना का केस भी फाइल करेगी। रिलायंस ने nirupam से अपने घोटाले के आरोपों को वापस लेने और नोटिस मिलने के बहत्तर घंटों के अंदर माफी मांगने को कहा है। कंपनी ने यह भी कहा कि बिना किसी सबूत के nirupam को ऐसे आरोप नहीं लगाने चाहिए और वो भविष्य में ऐसा न करें। sanjay nirupam ने कहा कि नोटिस मिलने के बाद वो कोर्ट में अपना जवाब देंगे। मैंने इस डील में बस पारदर्शिता की मांग की है, ये मानहानि नहीं है। अगर है तो होने दें। आखिर एक घाटे वाली कंपनी दूसरे घाटे वाली कंपनी को इतनी बड़ी रकम में क्यों खरीद रही है, ये जाहिर सी बात है इस डील के बाद अडानी पावर बिजली के दाम बढ़ाने की कोशिश करेगी। मानहानि के जरिए मुझे डराने के बदले कंपनी को इस बारे में सोचना चाहिए कि मुंबई उपनगरों में रह रहे 30 लाख बिजली उपभोक्ताओं की बिजली दरों में इस डील की वजह से वृद्धि न हो। वैसे भी मेरे खिलाफ पहले से ही मुंबई हाई कोर्ट में 100 करोड़ के मानहानि का केस लंबित है। sanjay nirupam ने अंबानी अडानी के बीच डील में घपले की आशंका जताते हुए कहा है कि इससे बिजली के दाम बढ़ेंगे। रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर के 21 दिसंबर की प्रेस रिलीज का हवाला देते हुए sanjay nirupam ने आरोप लगाया है कि रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर का वैल्यूएशन 5,575 करोड़ होने के बाद भी अडानी पावर इसे 18,000 करोड़ में क्यों खरीद रहा है, जबकि अडानी पावर पर पहले से ही सैंतालीस हज़ार छह सौ नौ करोड़ का कर्ज है।
सबको पता होगा दिसंबर 2017 में रिलायंस इंफ्रा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अनाउंस किया कि वो पूरा का पूरा अपना मुंबई पावर बिजनेस गौतम अदानी की कंपनी अदानी ट्रांसमिशन लिमिटेड को बेच रहे हैं। उस प्रेस रिलीज में उन्होंने कैटेगरिकली बताया था कि the total deal value is rupees 13,251 crore comprising of business valued at 12,101 crore and approved regulatory assets of 1,150 crore. उसके बाद आके बताते हैं कि टोटल जो डील होगा वो 18,800 करोड़ रुपए में होगा। Total consideration value estimated at rupees 18,800 crore rupees. इसके बाद ये भी कहा इनने कि proceeds to be utilized entirely for debt reduction. ये जो कंपनी बेच रहे हैं रिलायंस इंफ्रा के लोग, वो जो भारी बड़े पैमाने पे जो कर्ज में है ये कंपनी, उस कर्ज को अदा करने के लिए बेच रहे हैं, ऐसा खुद कंपनी ने स्वीकार किया है। अब मैं जो ढूंढ के लाया हूं आप लोगों के सामने वो ये है कि जो कंपनी 18,800 करोड़ रुपए में बेची जा रही है उस कंपनी का एग्जैक्ट वैल्यू है क्या।
रिलायंस इंफ्रा ने 2016 में एक वैल्यूअर अपॉइंट किया था, जो हमने पीपीटी दिया है उस वैल्यूअर का नाम है उसमें। इस वैल्यूअर का नाम है एसएसपीए एंड कंपनी। ये फेमस चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म है मुंबई का। इनका एक कोर्ट में केस चल रहा था, एलआईसी में बड़ी होल्डिंग है, होल्डर है, तो उसकी वजह से उन्होंने कोर्ट में ही बोला था कि हम एक अपने तरफ से अपॉइंट करते हैं, let that chartered accountancy firm value our company and accordingly will discuss it. तो इस एसएसपीए एंड कंपनी ने रिलायंस के power business, Mumbai power business के ऊपर जो वैल्यूएशन रिपोर्ट दी है, वो रिपोर्ट मैं पढ़ के बता रहा हूं। GTB business equity value, GTB business का मतलब हुआ generation, transmission and distribution of Mumbai power business. पूरा जीटीबी बिजनेस है वो 5575 करोड़ का वैल्यूएशन। प्रश्न यह है कि दो साल पहले जिस कंपनी का वैल्यू 5775 करोड़ रुपए था, वो कंपनी 18,800 करोड़ रुपए में क्यों बिक रही है? क्यों अदानी इस कंपनी को 18,800 करोड़ रुपए में ले रहे हैं? के खिलाफ एक आवाज बुलंद करने की जरूरत है कि एमईआरसी अदानी के दबाव में आके हमारी बिजली जो सामान्य लोगों को मिलती है उसका भाव न बढ़ाए। और अदानी बोलेगा कि भाई मैंने 18,800 करोड़ रुपए में खरीदा है, तो to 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 get my return over this investment I have to increase, please allow me to increase the power tariff. मालूम है कि मुंबई के सबर्बन डिस्ट्रिक्ट में जो कंपनी बिजली सप्लाई करती है उस कंपनी का नाम है रिलायंस इंफ्रा। रिलायंस इंफ्रा अपना मुंबई पावर बिजनेस यूनिट जो है वो अदानी ट्रांसमिशन को बेचने जा रही है। इस आशय की प्रेस रिलीज भी रिलायंस इंफ्रा की तरफ से पिछले साल आया था। मेरी जानकारी में पूरा जो सेल डील है या टेकओवर डील है वो लगभग 900 पन्नों का डील है। ये पूरा प्रपोजल इस समय एमईआरसी में पड़ा है। रिलायंस इंफ्रा ने जो प्रेस रिलीज दी थी उसमें बताया कि वो अपनी कंपनी अदानी ट्रांसमिशन को 18,800 करोड़ में बेचने जा रहे हैं, जबकि रिलायंस इंफ्रा की इस company power Mumbai power business है उसका टोटल वैल्यूएशन ही पांच हजार, पांच हजार, पांच हजार सात सौ पचहत्तर करोड़ रुपए है। हमारा सवाल यही है कि 5,775 करोड़ की कंपनी आखिर अदानी 18,800 करोड़ में क्यों खरीद रही है? रिलायंस इंफ्रा पहले से एक डेट रिडन कंपनी है, बैंकों के भारी कर्ज हैं इस पे।
अलग-अलग आंकड़े आते हैं, टोटल अगर देखा जाए तो 1,30,000 करोड़ का कर्ज है पूरे ग्रुप पे। सिर्फ पावर सेक्टर पे देखा जाए तो शायद 140 बिलियन रुपीस है। अब एक डेट रिडन कंपनी, ऑलरेडी इतनी सारी लाइबिलिटी वाली कंपनी, उसको खरीदने के लिए जो अदानी साहब सामने आए हैं, उनके पावर बिजनेस के ऊपर, अदानी ट्रांसमिशन के ऊपर पहले से 47,700 करोड़ का कर्जा है। तो एक डेट रिडन कंपनी के खरीदने के बजाय, एक ऐसी कंपनी जो इतनी सारी लाइबिलिटी में है, उस कंपनी को खरीदने के बजाय अदानी अपना कर्जा क्यों नहीं उतार रहे हैं? और दूसरा प्रश्न है कि अदानी की कंपनी जो खुद इतने कर्जे में है, उसको आखिर कौन सा बैंक फाइनेंस करने जा रही है और बैंक क्यों फाइनेंस करेगी? जब हिंदुस्तान के सारे बड़े-बड़े बैंक लुट रहे हैं, पिट रहे हैं, बड़े-बड़े व्यापारी कर्जा लेकर के हिंदुस्तान से फरार हो रहे हैं, तब दो बड़े व्यापारियों के बीच एक मेजर डील हो रही है और ये दोनों व्यापारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के खास हैं। दोनों वाइब्रेंट गुजरात में जोर शोर से पार्टिसिपेट करने वाले लोग हैं। दोनों में एक जो अनिल अंबानी जी हैं, उनकी कंपनी रफाल डील के स्कैम का हिस्सा है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लिखित निवेदन में ब्राह्मण संगम ट्रस्ट नवी मुंबई ने आरक्षण को भ्रष्टाचार और अराजकता की वजह बताते हुए रद्द करने की अपील की है। ट्रस्ट अधिकारियों का कहना है कि समाज के पिछड़े वर्गों के उत्थान के लिए रिजर्वेशन को 10 सालों के लिए लागू किया गया था, लेकिन सरकारों ने सिर्फ अपने राजनीतिक हित के लिए इसे पिछले 70 सालों से जारी रखा हुआ है। ट्रस्ट ने प्रमोशन में भी जाति आधारित आरक्षण को हटाने की मांग करते हुए कहा कि इसके कारण जहां सामान्य वर्ग के गरीब और ज़रूरतमंद युवा बेरोजगार हैं, वहीं कर्मचारी निराश हैं। भाजपा विधायक मंगल प्रभात लोढ़ा ने मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और वित्त मंत्री सुधीर मुनगंटीवार को पत्र लिखकर मांग की है कि गणेश उत्सव के दौरान इस्तेमाल होने वाले सजावटी सामानों को जीएसटी फ्री किया जाए। इससे इको फ्रेंडली सामानों के उत्पादन को भी प्रोत्साहन मिलेगा, साथ ही गणेश उत्सव की चमक भी कम नहीं होगी। उन्होंने सरकार से इस बारे में जल्द फैसला लेने को कहा है। वित्त मंत्री ने लोढ़ा को आश्वासन दिया कि सरकार इस मामले में सकारात्मक है। गौरतलब है कि गणेश उत्सव महाराष्ट्र का सबसे बड़ा त्यौहार है। इस दौरान सजावट के लिए प्लास्टिक और थर्माकोल का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है, लेकिन पर्यावरण विभाग ने 23 मार्च से प्लास्टिक और थर्माकोल पर पूरी तरह रोक लगा दी है।
बांद्रा पूर्व महामार्ग स्थित क्षेत्रीय कार्यालय में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के मुंबई क्षेत्रीय कार्यालय द्वारा 10 अप्रैल को सुबह साढ़े दस बजे निधि आपके निकट कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा, जिसमें कर्मचारियों की शिकायतों, सुझाव के साथ कंपनियों का पक्ष सुनकर उनके सुझाव भी लिए जाएंगे। संगठन के आयुक्त पंकज रमन ने बताया कि इस कार्यक्रम का उद्देश्य कर्मचारियों और एम्प्लॉयर के बीच बेहतर तालमेल बिठाने के साथ ही रिटायर्ड कर्मचारियों की भविष्य निधि से जुड़ी समस्याओं को हल करना है। 20 साल पुराने काले हिरन के शिकार के मामले में जोधपुर कोर्ट ने आज सलमान खान को पाँच साल की सज़ा और दस हज़ार रुपये जुर्माना लगाया है, जबकि अन्य आरोपी सैफ अली खान, तब्बू, सोनाली बेंद्रे और नीलम को बेनिफिट ऑफ डाउट के आधार पर बरी कर दिया गया। सलमान खान को वन्य जीव संरक्षण धारा इक्यावन के तहत दोषी पाया गया। 2 अक्टूबर उन्नीस को हम साथ साथ हैं की शूटिंग के दौरान सलमान पर जोधपुर के पास कांकाणी गांव स्थित तीन अलग अलग जगहों पर शिकार करने का आरोप लगा था। जोधपुर के मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट देवकुमार खत्री ने 28 मार्च को मामले की सुनवाई पूरी हो जाने के बाद फैसला सुरक्षित रखा था। काला हिरन शिकार मामले में दोषी पाए गए सलमान खान को आज की रात जोधपुर सेंट्रल जेल में ही गुजारनी पड़ेगी। सजा की अवधि तीन साल से ज़्यादा होने के कारण सिर्फ सेशंस कोर्ट ही सलमान को बेल दे सकता है। समय कम होने के कारण सेशंस कोर्ट आज सलमान की जमानत अर्जी पर सुनवाई नहीं कर सका। सलमान खान को अब जोधपुर जेल में ही रहना होगा। इस जेल में आशाराम बापू और गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई भी बंद हैं।